Hello everybody, welcome to current affairs funda. My name is Vikas. दोस्तों आपको बताना चाहूँगा SBI PO prelims का एग्जाम जो कि अपकमिंग डेज में होना है, इसमें हमारे पास में 11 डेज का टाइम बचा हुआ है और जिन लोगों का ट्वेंटियथ को एग्जाम है उनके लिए मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। अगर आप उसको अप्लाई करोगे इन 11 डेज में तो काफ़ी हद तक आप अच्छा कर पाओगे और वहाँ पर आप स्कोर भी बेहतर कर सकते हैं। तो उन सारे प्रोस एंड कॉन्स के ऊपर हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और आपको हर एक छोटी चीज़ बताऊंगा जो एक एस्पिरेंट फील करता है अपनी प्रिपरेशन के दौरान, तो वो कहाँ पर किस तरीके से अपने आप को वो एक्सलेट करेगा सो that कि वो अपने गोल को अचीव कर पाए। एक चीज़ यहाँ पर आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने SBI PO prelims का ये फ्री MOCK TEST है, प्रैक्टिस मॉक का, अगर आपने अभी तक इसको नहीं बनाया है तो इससे आपको सबसे बड़ा आइडिया ये लगेगा कि पेपर में क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं और एक हम कितने टाइम में पेपर को सॉल्व कर पा रहे हैं। तो जो रियल टाइम आपका अप्रोच है वो यहाँ से निकल कर आएगा। तो एक बार आप इस MOCK TEST को बनाएं और देखें कि आप कितना कर पा रहे हैं। ओके, दूसरी चीज़ यहाँ पर है कि एक बहुत ही फेमस कोट है, the struggle you are in today is developing the strength you need for tomorrow, so don't give up. जो लोग सोचते हैं कि यार क्या मैं यहाँ पर कर पाऊंगा, मैं पेपर देने ना जाऊँ, सोच रहा हूँ मेरी तैयारी अच्छी नहीं हुई है, तो उन सारी चीज़ों को आप साइडलाइन करो और आप अपना 100% दो। भले ही ये दिन 10, 11, 12 क्यों ना बचे हों, इन दिनों के दौरान आपको अपनी पूरी 100% जो है इनपुट देने हैं और रिजल्ट जो है 11 दिनों के बाद आप खुद देख पाएंगे। मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ। जैसे पहले लोगों के मन में सवाल आ रहा है कि यार मैं मेंस को भी साथ में लेकर चल रहा हूँ, तो अब जब PRELIMS के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं और आपका जो एग्जाम है वो 20, 21 और 27 को है, तो पहली चीज़ आप मन से ये निकाल दें कि आपको मेंस के बारे में भी फोकस करना है। 27 तक सिर्फ आप रुक जाओ और सिर्फ PRELIMS के MOCK TEST पर आप बनाओ। कोशिश करो कि एक मॉक को बनाया, उसका प्रॉपर एनालिसिस किया, फिर आपने दूसरे मॉक को बनाया और ये देखा कि कहाँ कहाँ पर आपके क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, कौन कौन से एरिया पर आप अच्छा कर सकते हो, तो उन टॉपिक्स को रिवाइज करके आप फिर से उसी मॉक को एनालाइज करो ताकि आप बेहतर कर पाओ। वहां पर आपको 100% पूरे सेक्शन को कंप्लीट करना है, ये आपके अंदर एक पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। तो जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ये डायरेक्टली दोस्तों एग्जाम में बेनिफिट आपको देंगी। आप लोग प्रैक्टिस मॉक से ट्राई कर सकते हो। ये आपको बता दूं कि प्रैक्टिस मॉक के जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी अप टू डेटेड हैं और बहुत सारे टॉपर्स और लोगों ने इसको फॉलो किया है, तो उनको बेहतर रिजल्ट भी देखने को मिले हैं। यहाँ पर जो पॉइंट नंबर 2 है वो है strong your scoring area where you feel that you can perform better. मेरे कहने का यहाँ पर तात्पर्य ये है कि जैसे आपके पास में 5 टॉपिक हैं, 1, 2, 3, 4 और 5, तो इसमें से आप अपने उस एरिया को और भी बेहतर बनाओ जिसमें आप बढ़िया कर सकते हो। जैसे क्या है कि कई बार आपको लगता है कि यार नंबर सीरीज में क्वेश्चंस में बना लेता हूँ, लेकिन पेपर में थोड़ा बहुत इधर उधर आता है तो मेरा छूट जाता है। तो आपको अब ये करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपना 100% फोकस यहाँ पर स्टार्ट करना है, ताकि इस बेहतर टॉपिक को थोड़ा बहुत आपको आता है आप इसमें और अच्छा कर पाएँ, जो आपको और अच्छा आता है उसमें आप सबसे अच्छा कर पाएँ। तो आपको उन टॉपिक्स को चूज करना है और फिर अपना जो मैक्सिमम इनपुट है वो वहाँ पर देना है। और तीसरा जो जरूरी पॉइंट है वो है कि आप कभी भी ये कैलकुलेट मत करो अपकमिंग सिनेरियो क्या होगा। कई बार हम इसी सारी चीज़ों को कैलकुलेट करने के चक्कर में वो नहीं कर पाते जो हमें करना चाहिए होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपको आ रहा है, ठीक है, आप उस पर फोकस करो। कुछ लोग बहुत एक्स्ट्रा चीज़ें आगे पीछे की करना स्टार्ट कर देते हैं, हमें वो चीज़ें नहीं करनी है। एक चीज़ और यहाँ पर बता दूं, be consistent for your goal. जो आपका गोल है ना उसके लिए आपको कंसिस्टेंट रहना है। ऐसा नहीं कि संडे आ गया तो पढ़ाई नहीं करनी है और सैटरडे को एंजॉय करना है, फिर 5 दिन पढ़ाई करना है। एक भी दिन अगर आपने मिस किया तो आप अपनी प्रिपरेशन में पीछे चले जाओगे। ये ज़रूरी चीज़ें हैं जो बहुत सारे लोग इनको फॉलो ही नहीं करते हैं, वो जस्ट अपनी लाइफ चलती जाती है और वहाँ पर देखते जाते हैं। एक चीज़ और है कि मॉक हम कितने दें, कितने मॉक बनाएं। मेरा ऐसा मानना है कि PRELIMS के नियर अबाउट 15 मॉक्स अगर आप दे रहे हो तो ये बेहतरीन है, और इनको मल्टीपल टाइम जो है इनका एनालिसिस करना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आप अगर प्रैक्टिस मॉक से स्टार्ट कर रहे होंगे तो वेल एंड गुड है। आप इनका एक बार फ्री मॉक देकर देखिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि क्या लेवल यहाँ पर रखा है। बाकी कौन कौन से एरियाज हैं जहाँ पर आपको फोकस करना है इन 11 टू 15 डेज के लिए। तो क्वांट में मैं आपको यही कहूँगा कि डेली आप 2 डीआई बनाओ और 2 डीआई में आप कोशिश ये करना, देखो पेपर में 2 डीआई आपकी आएंगी। कई बार क्या होता है कि टेबल डीआई आपकी आती है, एक आप टाइप बाय डीआई बनाओ, जैसे कि बार आपने सिंगल बना ली, इसके अलावा आपने पाई चार्ट बना लिया, ठीक है, बार के अलावा पाई बना लिया आपने। इसके बाद आपने जो आपके टॉवर्स वाले होते हैं, ठीक है, जिसमें इस फॉर्मेट में क्वेश्चंस आपके बनकर आते हैं, ठीक है, और एक आपको पाई चार्ट भी दे दिया होता है जिसको हम बोलते हैं कंपोजिट डीआई, तो वो आपको बनाना है। लाइन ग्राफ हमें टच करना है ज़्यादातर, तो ऐसे सिंगल सिंगल डीआई आपको डेली बनाने हैं और कोशिश करो 2 से 3 डीआई डेली बनाओ। नंबर सीरीज 10 क्वेश्चन डेली बनाओ, 5 आप बनाओ रॉन्ग वाले और 5 बनाओ मिसिंग वाले, ठीक है, इनके साथ में आप आगे बढ़ो। और बाकी मैं यही कहूँगा आपको कि इन दो टॉपिक्स के अलावा एक क्वाड्रेटिक है, वो ऑप्शनल है। कई बार 3 डीआई आ जाती है तो क्वाड्रेटिक नहीं आता है। वैसे क्वाड्रेटिक में कोई बहुत ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, आपको अगर फैक्टर करने आते हैं तो आप कर सकते हो क्वेश्चंस को सॉल्व। केवल गिने चुने 4-5 पैटर्न है, उसके अलावा फैक्टर करना और फैक्टर हो गया तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। बाकी आपके अरिथमेटिक टॉपिक्स हैं जिनकी आपको MOCK TEST से प्रैक्टिस करनी है।
कई बार क्वेश्चन जो है वो आपका प्रीवियस पेपर में बिल्कुल फ्लैट आएगा, डायरेक्ट पूछा आएगा, लेकिन हमें डायरेक्ट नहीं करना है, हमें उसकी मल्टीपल वेराइटीज़ को कंबाइन करके क्वेश्चन बनाना है। एक बार मैं आपसे जरूर कहूँगा कि जो प्रैक्टिस मॉक ने SBI PO में फ्री मॉक में जो आपको अरिथमेटिक प्रॉब्लम दे रखे हैं, इनको एक बार बनाओ, इनसे आपको काफ़ी बेनिफिट देखने को मिलेगा। ओके, बाकी रीजनिंग में पूरा फोकस पजल पर रखो, जो मैक्सिमम पेपर लगभग 70% आपका पजल रहेगा, ठीक है। तो डेली 3 से 4 पजल बनानी है अलग अलग टाइप की, और ये भी हमें मॉक से ही बनानी है, हमें प्रीवियस ईयर की बुक से नहीं सॉल्व करना। वो आसान क्वेश्चंस हैं, थोड़े से कॉम्प्लेक्स बनाने हैं ताकि पेपर निकले। और ये जो टॉपिक्स बता रहा हूँ छोटे छोटे, जैसे सेलोगिज्म हो गया, इनइक्वालिटी हो गया आपका, ब्लड रिलेशन हो गया, इनको हमें पैरेलल करते चलना है। ओके, और इनसे हमारा पेपर अच्छा खासा बन जाएगा। और इंग्लिश में देखो आरसी सबसे मेजर रोल प्ले करेगा। आरसी के अलावा आपकी एरर्स हो गई, फिर आपका क्लॉज टेस्ट हो गया, और इसके अलावा आप देख पाएंगे कई बार आपका फिलर आ जाएगा, फ्रेज रिप्लेसमेंट आ जाएगा। तो ये चीज़ें आप जो प्रैक्टिस करोगे न्यूज़पेपर वगैरह से भी और आपके ग्रामर के रूल से भी और किसी बुक को भी फॉलो करोगे, वहाँ से आपको बेनिफिट मिलेगा। अल्टीमेटली अपने आप को इंगेज रखना है इन 11 से 15 दिनों में, और डेली हर एक सेक्शन को इक्वल पढ़ना है। मैं ऐसा चाहूँगा कि आप लगभग 2 से 3 घंटे मैथ पर दो, इतने ही घंटे आप रीजनिंग पर दो और लगभग 2 घंटे आप यहाँ पर दो। कुल मिलाकर लगभग 8 घंटे जब आप पढ़ाई करोगे तब इन दिनों में आप पिछले 6 महीने का रिवाइज भी कर पाओगे और बेहतर रिजल्ट आप सभी को देखने को मिलेंगे। तो मेरा आप सभी के लिए ऑल द बेस्ट। अपनी तैयारी यूं ही करते रहें और अगर अभी भी कोई समस्या है, कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें और अपने फोकस को ये सोचकर चलें कि मुझे इस एग्जाम को क्वालिफाई हर हालत में करना है। अगर आप चलायमान रहोगे, इधर उधर सोचोगे कि ये एग्जाम नहीं तो वो एग्जाम, वो एग्जाम नहीं तो ये वाला एग्जाम, तो इसमें आप सभी का बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो ऐसे अपनी तैयारी करें और आगे बढ़ते रहें। So thank you guys, have a good day to all of you once again. We will meet in our next video.